Hello friends, welcome back to your own channel trade target. आज के दिन हम जितने भी आईटी कंपनीज हैं, जो अच्छे आईटी कंपनीज हैं, उनको डिस्कस कर रहे हैं, आपके सामने लाने की कोशिश कर रहे हैं, प्लस जो अच्छे प्राइस पे आपके सामने इस वक्त हैं, यानी कि जहां से अच्छे खासे रिटर्न दे सकते हैं। तो उसी लिए हमने एक पहले वीडियो पोस्ट किया था, आप उसे चेकआउट कर सकते हैं। एंड दूसरा अभी जो कर रहे हैं आप इसका देखिए, debt to equity ratio again वो हम एक्सप्लेन कर चुके हैं पहले वीडियो में भी कि क्या होता है, यानी कि जीरो है, इस कंपनी के ऊपर कोई भी ऐसा कोई कर्जा नहीं है, उधार नहीं है, जो हमारे लिए अच्छी बात है। अगेन आर ओ सी ई ये आप देखिए कितना बेहतरीन आपको नजर आ रहा है, यानी पिछले पांच साल में 46, तीन साल में 44 और ये 41, यानी कि जितना ज्यादा उतना हमारे लिए अच्छी बात होता है, होती है। एंड उसके बाद बात करें आर ओ यानी रिटर्न ऑन इक्विटी के ऊपर, ये आप समझ रहे हो, यहां पर भी हम देखें high number is always bad, always better. यहां आप देखिए पिछले लंबे समय में पांच साल में 37, 34 एंड then 32, यानी कि कोई भी इन्फ्लेशन हो या फिर कोई चीज हो, इस कंपनी को साइक्लिक नहीं कि इस साल ज्यादा हो गया अगले साल कम हो गया, यानी कि हमारे पैरामीटर जितने होते हैं फिट बैठते हुए नजर आ रहे हैं। उतना ही नहीं, हमारे लिए उतना ही इंपॉर्टेंट प्रॉफिट ग्रोथ है। इन सब पैरामीटर के अच्छे होने के बाद क्या कंपनी में ग्रोथ है या फिर नहीं है, ये हम देखेंगे। पिछले पांच साल में ऑलमोस्ट पंद्रह साल की ग्रोथ से कंपनी बढ़ी है, तीन साल में अठारह, और ये है उसका एक साल का परफॉर्मेंस, यानी एक साल में पांच साल की रफ्तार से बढ़ी हुई है। इसमें सब कुछ शामिल है, अभी तक के साल का कोविड हो या फिर जितने भी चीजें हैं सब कुछ शामिल है। यानी कि एक साल में डिप जरूर आई है, लेकिन लार्जर टाइम फ्रेम में बहुत बेहतरीन इसने काम करके दिखाया है। अब प्रॉफिट ग्रोथ में हल्का डिप आई है तो इसका मतलब सेल्स ग्रोथ में भी कुछ है क्या? यहाँ देखते हैं सेल्स यानी किस रफ्तार से हर साल कंपनी में सेल हो रही है, किस सेल नंबर से बढ़ते हुए जा रही है। पिछले पांच साल में सोलह परसेंट से ऊपर की इसमें सेल आ रही है, सी जो इसका हम बोलते हैं एटीन परसेंट जो नंबर, जो परसेंट के हिसाब से ये बढ़ रही थी तीन साल में, और एक साल में चौदह परसेंट, यानी कि यहाँ पर भी हमारे जो पैरामीटर है यहाँ पे अच्छी खासी ये कंपनी बैठते हुए नजर आ रही है। माने तो अगर जो एनालिस्ट के माने हैं तो थर्टी नाइन परसेंट इस वक्त इस शेयर के ऊपर बुलिश है। तो अगर आपको क्या करना है, एक बार आप जरूर अपने एनालिसिस कीजिए, अपने फाइनेंशियल जो एडवाइजर हैं उनसे पूछिए इसमें करना क्या चाहिए। अब कितनी अच्छी कितनी बुरी वो हमको नंबर्स बताते हैं, क्योंकि नंबर झूठ नहीं बोलते। आपके सामने अठारह, उन्नीस, बीस और इस साल का इक्कीस का अभी तक का डेटा है, यानी बीस का, ये जो पूरे क्वार्टर, चार क्वार्टर का है। सबसे पहले हम देख लेते हैं ऑपरेटिंग प्रॉफिट के ऊपर क्या वो बढ़ रहा है या नहीं। आप देखोगे पहले था एक हजार आठ सौ करोड़ से ऊपर दिस वन, उसके बाद दो हज़ार, उसके बाद दो हज़ार पाँच सौ, यानी कि ऑपरेशन से कंपनी अगर आईटी सेक्टर में है तो आईटी के जो उसके जो भी उसके सर्विसेज उससे कितना आ रहा है वो हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। उसके बाद नेट प्रॉफिट है, ये बढ़ रहा है नहीं, सब कुछ टैक्सेस देने के बाद।
एक 1500 के आसपास, उसका 1520, यहाँ भी फ्लैट रहा था, ऑलमोस्ट सेम यहाँ था, और यहाँ इस साल अभी तक 1800 बढ़ता है, यानी इस साल आपको बढ़ते हुए नजर आ रहा है अभी तक। तो दैट्स मीन यहाँ पर नंबर में भी इस कंपनी ने अच्छा ही परफॉर्म किया है। उसके बाद हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो, होता है शेयर होल्डिंग पैटर्न, क्योंकि किसी प्रमोटर के पास क्या प्रमोटर ने कोई अपनी जो होल्डिंग है उसको प्लेज रखा है या फिर जीरो कर रखा है या फिर क्या है, ये हमें समझ में आता है 74, यानी कि प्रमोटर के पास जो मैक्सिमम होल्डिंग है अभी तक बरकरार रखी है। इससे ये पता चलता है कि प्रमोटर ज्यादा मेहनत करेंगे अपनी कंपनी को आगे बढ़ाने के लिए। कुछ इस तरह समझ सकते हैं इसको। आपकी अगर कंपनी है, आपके पास उसका ज्यादा शेयर होल्डिंग है, तो अगर आपकी कंपनी अच्छी करती है तो डेफिनेटली सबसे ज्यादा आप ही को फायदा होने वाला है, और अगर नहीं करेगी तो सबसे ज्यादा लॉस आप ही को होने वाला है। कुछ इस तरह से समझ लेते हैं हम इसको। तो दैट्स मीन यहाँ पर भी अच्छी खासी है। एफ आई एस के पास कितना है आप देखोगे, जून में, पिछले जून में ये था 9 के पास, और 11 होते होते मार्च 21 अभी आते आते 13 के आसपास आ चुका है। यानी कि आपको समझ में आ रहा है कि जो बड़े प्लेयर हैं इसमें हर क्वार्टर में धीरे धीरे हर गिरावट पे अपनी जो माल है खरीदते जा रहे हैं, यानी कि अपनी होल्डिंग उसको बढ़ाते जा रहे हैं। तो आपको यहाँ से ये समझ में आ रहा है कि स्मार्ट मनी क्या कर रही है। अब आपको क्या करना है वो आपको समझना होगा। बाकी डीआईएस का एक्शन देख सकते हैं, डीआईएस के पास ऑलमोस्ट 7% के आसपास था, उन्होंने हल्की प्रॉफिट बुकिंग यहाँ पे जरूर कर रखी है, वो भी हमें दिख रहा है। तो दैट्स मीन बड़े प्लेयर के ऑलरेडी इसमें एंट्री हुई है and they are increasing their their holdings. तो आपको क्या करना है, एक बार आप इसको स्टडी जरूर कीजिएगा। अब देखते हैं इस कंपनी ने अपने शेयर होल्डर को किस तरह से रिटर्न बना के दिया अभी तक। हम बात कर रहे हैं एलटीआई यानी लार्सन ट्यूबरो इन्फोटेक के बारे में। 3 साल में 147 के, दिस इज अगेन ग्रेट, यानी 1 लाख को आपको कर दिए हैं 2.5 लाख, 1 लाख आपका इन्वेस्टमेंट था, यानी इसको दुगना कर दिया, यानी दिस इज ग्रेट. 2 साल में देखिए 1 लाख को आपको बना दिया 2,26,000, क्या लोगे। एक साल में भी इसने आपको पैसों को 1 लाख को कर दिए हैं 1.5 लाख के आसपास, 2.5 लाख के आसपास, यानी कि डेढ़ ढाई लाख का आपका प्रॉफिट, 1.5 लाख का प्रॉफिट, 1 लाख आपका इन्वेस्टमेंट, क्या लोगे यहाँ। इसीलिए कहता हूँ इस कंपनी की ताकत ही कुछ ऐसी है, मल्टी बैगर है, ऑल टाइम फ्रेम है, 6 महीने में 33 का। बाकी अब आपके लिए जो हम लेके आए हैं वो आपके लिए लेके आए हैं कि 1 महीने में शेयर भागा ही नहीं है, 3 महीने में शेयर नहीं भागा है। दैट्स मीन ये क्या बता रहा है, ये हमें एक अपॉर्चुनिटी दे रहा है, एक अपॉर्चुनिटी दे रहा है कि कुछ अगर हमें इस तरह से कुछ रिटर्न चाहिए इसके फ्यूचर में तो डेफिनेटली हमें इसको अपने रेंज पे रखने होगा, रखना होगा। तो यहाँ से आपको समझ में आ रहा है कि डिस्काउंटेड प्राइस पे मिल रहा ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट साढ़े छह परसेंट के आसपास। ये तो हमें यहाँ से समझ में आ गया। पिछले ट्रेडिंग डे की देखें तो उस दिन 1% से ऊपर पॉजिटिव में क्लोज हुआ था। अब अगर इन सब के बाद इसके वैल्यूएशन के ऊपर नजर डालें तो आप यहाँ देखोगे जो इंडस्ट्री की पी है वो आपको मिला प्राइस टू अर्निंग रेशियो जिसे हम बोलते हैं 31 के, और ये आपको 39 मिल रहा है, यानी कि हल्के से प्रीमियम पे मिल रहा है। और ये शेयर हमेशा थोड़ा मैक्सिमम टाइम तो प्रीमियम पे मिलता ही है, बहुत रेयर होता है कि इंडस्ट्री पी से नीचे आता है, क्योंकि कंपनी की क्वालिटी कुछ ऐसी है और इसको इसी के लिए जो शेयर होल्डर हैं मार्केट में वो उसको थोड़ा सा एक्स्ट्रा प्रीमियम, प्रीमियम देने के लिए तैयार बैठे हैं।
डिविडेंड यील्ड की बात करें, जैसे कि बताया था पिछले वीडियो में बनाया था, अगर आपने हमारा पिछले वीडियो देखा कि जो ग्रोथ कंपनीज होती हैं वो ज्यादातर क्या करते हैं, अपनी जो जो, जो भी उनका प्रॉफिट आता है, रेवेन्यू आता है, वो उसको अपने ग्रोथ में ही ग्रोथ में ही इन्वेस्ट करते हैं, सो दैट कंपनी भी ग्रो करेगी एंड उनके शेयर होल्डर को ऑलरेडी प्रॉफिट हो जाएगा। तो वो डिविडेंड पे थोड़ा सा कम देती है, वहां पर भी ये हमारे जो पैरामीटर है एक परसेंट का, वहां पर नहीं बैठती है, बट इसका ग्रोथ इतना है कि हमको वो एक परसेंट छोटा लगता है काफी। वहीं बात करें डिलीवरी की, फिफ्टी, फिफ्टी सिक्स परसेंट इसको लोग उस दिन अपने Demat account पर लेके गए हैं, जो हमारे लिए मतलब इतने लेके गए हैं। वहीं अगर ईपीएस की बात करें 99, अगर क्या लोगे, जितना higher number is always better, हम बोलते हैं 20 से ऊपर हो, यहाँ पे आपको और भी ज्यादा नजर आ रहा है। बाकी भी काफी सारे पैरामीटर होते हैं, आप थोड़ा उनको और ज्यादा स्टडी कीजिएगा जब भी इस कंपनी को पिक करते हैं इन्वेस्टमेंट पर्पस के लिए, अदरवाइज हमारी तरफ से ये कंपनी बेहतरीन है। इन सब के बाद अब नजर डालते हैं इसके चार्ट के ऊपर, चार्ट क्या बता रहा है और क्या हो सकता है लेवल्स एंड टारगेट। आप यहाँ सबसे पहले यहाँ समझते हैं, ये प्राइस आपको दिख रहा है 4500 का, कुछ समय पहले अराउंड यहाँ पे था, यानी अराउंड ये है इसका हाई है, ठीक है, ये इसका ऑलमोस्ट हाई। उसके एक बार इसने कोशिश किया ब्रेक करने के, नहीं कर पाया, फिर वहां से प्रॉफिट बुकिंग आई। सेकंड टाइम फिर इसने कोशिश किया, फिर वहां से प्रॉफिट बुकिंग आई है, एंड उसके बाद अब ये अगेन आपको फिर से उसी रेंज के आसपास मिल रहा है। अब यहां से हमें क्या समझ में आ रहा है, ये जो इसका सपोर्ट है ना, येलो लाइन, ये जो येलो लाइन है इसका, ये इसका है फिफ्टी हंड्रेड डे ई एम ए, और यहाँ पे परफेक्टली इसको रिस्पेक्ट करता है, उसी के बेसिस पे ऊपर जाता है। पहली बार में इसने यहाँ सपोर्ट लिया था, सेकंड टाइम आने की कोशिश किया, वहां तक आया नहीं था। इस बार जो प्रॉफिट बुकिंग आई है इस लेवल से, यहाँ आपको अगेन उसी रेंज के आसपास मिल रहा है। तो पहला जो बेस्ट बाय है इसका करंट में, वो current, current price is a best buy. अगर मार्केट में प्रेशर आता है ऊपर से थोड़ा और ये नीचे आपको मिलता है, तो आपको ये सैंतीस पांच सौ के आसपास के लेवल सैंतीस पचास के आसपास आते हुए नजर आएगा। तो जो हमारे लिए यहाँ से यहाँ से हर गिरावट पे हमें नजर आना काफी इंपॉर्टेंट है अगर हम इस शेयर को खरीदना चाहते हैं, क्योंकि अच्छा खासा ऊपर से करेक्ट हो चुका है और कंपनी में कोई शिकायत नहीं, ये हम देख चुके हैं। सो करंट लेवल इन्वेस्टमेंट के लिए अच्छा है, लेकिन मार्केट है, सिनेरियो है केस नंबर टू, मार्केट में ऊपर से प्रेशर आता है और भी चीजें होती है, लॉकडाउन लगता है, कुछ और भी होता है। तो पहला लेवल आपके लिए यही है जो आपके लिए सैंतीस पचास का है पहला लेवल, और दूसरा और भी ज्यादा टूटता है, देन आपको ये सपोर्ट के आसपास आते हुए दिखेगा जो अराउंड ये पैंतीस है, तो हम बोल सकते हैं इसको छत्तीस सौ या फिर पैंतीस, छत्तीस सौ या पैंतीस पचास के अराउंड जहां ये है। तो इसलिए यहां से हर गिरावट में डेफिनेटली इसको हमें एड ऑन करना चाहिए, एक्यूमुलेट करना चाहिए धीरे धीरे एक एक स्टॉक या फिर अपने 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 कैपिटल के हिसाब से। लेकिन current level is also good, क्योंकि जब हम मार्केट में काम करते हैं तो डेफिनेटली हमको दोनों सिनेरियो लेके चलने होते हैं, एक अप ट्रेंड का, एक जिस लेवल पर हम उसको डिस्कस कर रहे हैं या फिर एनालिसिस कर रहे हैं वहां से उसके नीचे क्या हो सकता है, क्योंकि मार्केट में ऐसा नहीं है कि जो बोल दिया वो रूल फिट हो जाएगा, क्योंकि आप जानते हैं करंट सिनेरियो ऐसा भी नहीं है कि पूरा बुलिश है और ऐसा भी नहीं कि यहाँ से पूरा क्रैश हो जाएगा। इसलिए हमें दोनों तरफ के जो लेवल्स हैं, सपोर्ट एंड टारगेट्स, वो बताने डिस्कस करने आप सभी के साथ जरूरी हो जाता है। तो नीचे के हमने ऑलरेडी ऑलरेडी बता चुके हैं कि पहला दिस एंड सेकंड इसका जो रिसेंट का लो है आप इसका देख सकते हैं छत्तीस सौ के आई थिंक अराउंड है।
ऊपर की तरफ टारगेट की बात करें, जैसे ये शेयर आपको इस लेवल के आसपास आता हुआ नजर आएगा, यानी कि जैसे जो रेड लाइन दिख रही है ट्वेंटी डे ईएमए है, यानी 4075 के आसपास, जैसे इसके ऊपर क्लोजिंग देना शुरू करेगा डेफिनेटली बहुत जल्दी आपको अगेन जो इसके प्रीवियस, प्रीवियस जो लेवल है या फिर जो इसने टच किया था दिस लेवल अराउंड, ये आपको नजर आएंगे 45, 4000 के अराउंड। तो इसलिए आपको क्या करना है क्या नहीं करना है आप ही डिसाइड करेंगे। हमारा काम था आपके सामने 360 डिग्री में एनालिसिस लेके आना, अच्छी कंपनीज को अच्छे लेवल से डिस्कस करना और ये भी बताना कि और नीचे कितना गिर सकता है। बाकी मर्जी आपकी क्या करना है, तो इसलिए आप थोड़ी सी इसमें अपनी स्टडी जरूर कीजिएगा। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टिल द टाइम आप हमारे प्राइवेट चैनल का पार्ट बन सकते हैं, अदरवाइज चैनल को सब्सक्राइब तो कर ही सकते हैं ऐसे वीडियो के लिए। Thank you so much.